ये आंकडों में जो mismatch है, gap है, ये क्यों है, ये हम बार-बार चुनाव आयोग से अभी हमारे महासचेव जर्याराम रमेश जी ने ट्वीट करके भी पूछा है कि ये क्या दबाव डालने की कोशिश हो रही है स्थानी प्रशासन पर, इसलिए हम फिर से चुनाव आयोग को कह कर रहे हैं, आगा कर रहे हैं कि इसमें तुरंत एक्षन लें, तुरंत जितने राउंड्स हो चुके हैं, अपडेट करें, जितने भी जो ट्रेंड्स हैं उनको अपडेट किया जाए आप कमाम चैनल्स पर देखिए, पहली बार होता हुआ दिख रहा है कि चैनल्स अपने रिपोर्टर्स के जो आँखडे आते हैं काउंटिंग सेंटर से वो नहीं दिखा रहे हैं, चुनाव आयोग के आँखड़ों पर निर्भर कर रहे हैं और चुनाव आयोग के आँखड से 11-11 राउंड के आंकड़े आ चुके हैं, मैं आपको विनेश फोगाट जी का उधारन देता हूं, आप कोई चैनल खोल दीजिए, सब में उनको चार राउंड के बाद पीछे दिखाया गया था, जबकि 9 राउंड के बाद वो 4437 वोटों से आगे हैं, अब 500 वोटों से आ स्थानी प्रशासन पर, इसलिए हम फिर से चुनाव आयोग को कह रहे हैं, आगा कर रहे हैं कि इसमें तुरंत एक्षन ले, तुरंत जितने राउंड हो चुके हैं, अपडेट करें, जितने भी जो ट्रेंड्स हैं उनको अपडेट किया जाए 11 राउंड हो चुके हैं, 12 राउंड हो चुके हैं, आप अभी छटे या साथे राउंड पर ही रुके हुए हैं, चैनल्स उसी पर निर्भर कर रहे हैं, चुनाव आयोग कि उस पर, रिपोर्टर्स के अपने आंख्रे बाहर आग नहीं रहे हैं, कभी कोई काउंटिंग में इसा नहीं होता कि रिपोर्टर्स के अपने आंख्रे बाहर नहीं आते। बाहर नहीं अपने लगे लिए सेल चौनाव ने लेक्रने कर फिस्ट रहाँ हैं, इस इस लेजरे व्यूर्टर्स के रहे हैं, ऑलोगे वे खिस घूर्टर्स के आंख्रिझा लिए अच्छ्टर्स के विए लिए्ट्सेट टीटिंग टीड़ू को अजे को सब्टेसरान अव in Kashmir in Jammu and Kashmir you are getting live data as for the with every round that is being counted but in Haryana it's not so why